Corona महामारी को देखते हुए प्रशासन के आदेश पर दीक्षा भूमि परिसर गेट के बाहर खड़े होकर अनुयायियों ने सादगी से धम्मचक्र प्रवर्तन दिन मनाया। दीक्षा भूमि परिसर को रोशनाई से सजाया गया था। शहर पुलिस अनुयायियों को corona जनजागृति को लेकर अच्छा मार्गदर्शन करते हुए नजर आए, तो वहीं अनुयायियों ने प्रशासन को पूरा सहयोग करते हुए सादगी के साथ धम्मचक्र प्रवर्तन दिन मनाया। corona संकट के दौर में दीक्षा भूमि पर अशोक विजयादशमी के पावन पर्व पर चौसठवां धम्मचक्र प्रवर्तन दिन पूरे सादगीपूर्ण तरीके से मनाया गया। इस मौके पर मुख्य समारोह समेत कई सार्वजनिक कार्यक्रम रद्द भी कर दिए गए थे। इसी वजह से ही भीड़ से बचने के लिए दीक्षा भूमि के सभी गेट बंद कर दिए गए थे। 14 अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को अशोक विजयादशमी पर डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने पवित्र दीक्षा भूमि पर सुबह नौ बजे पूज्य महास्थवीर चंद्रमणि के जरिए त्रिशरण व पंचशील ग्रहण कर धम्म दीक्षा ली। इसलिए इस वर्ष भी 25 अक्टूबर को अशोक विजयादशमी पर सुबह 9 बजे दीक्षा भूमि पर भदंत आर्य नागार्जुन सुरई ससाई और स्मारक समिति के सदस्यों की उपस्थिति में बुद्ध वंदना हुई। इसके पहले सुबह साढ़े आठ बजे डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर व भगवान बुद्ध की प्रतिमा को माल्यार्पण कर भीम वंदना व बुद्ध वंदना की गई। साढ़े नौ बजे भिक्षु संघ ने बुद्ध गाथाओं का पठन किया। हर वर्ष 25 अक्टूबर को लाखों की संख्या में अनुयायी दीक्षा भूमि पर आते हैं, लेकिन प्रशासन को पूरा सहयोग करते हुए इस बार अनुयायियों ने अपने घर में ही सादगी के साथ चौसठवां धम्मचक्र प्रवर्तन दिन मनाया है। दीक्षा भूमि से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, INBCN news, nagpur.